आज हम बात करेंगे इस वर्ष पास होने वाले युवा जो छात्र CTET 2024 यानी जो जनवरी की परीक्षा है, जो इस वर्ष जो छात्र पास करेंगे वो कौन-कौन से नौकरी के पात्र होंगे। और ये अगर आप इस बार लास्ट सेमेस्टर या लास्ट ईयर में हैं तो भी आपके लिए बहुत अच्छी खबर है। यहाँ पर देखिए CTET पास करने के लिए मार्क्स इसकी बात करेंगे, हालांकि ये तो सबको पता है, लेकिन सबसे ज़रूरी बात जो है ये बात करेंगे कि 2024 में शिक्षक की कौन-कौन सी वैकेंसीज आने वाली हैं और आप कैसे तैयारी करेंगे, ठीक है। और अब CTET पास जो मार्क्स है उसकी बात कर लेते हैं। तो देखिए <clears throat> अगर आप उत्तर प्रदेश से हैं तो आपके लिए कैटेगरी मायने रखता है कि हाँ आपके जनरल के लिए 90 नंबर चाहिए और ओबीसी एससी एसटी के लिए आपका 82 नंबर चाहिए, तो आपको पता है। लेकिन आप अगर अदर स्टेट में एग्ज़ाम देते हैं, अदर स्टेट की वैकेंसीज़ में शामिल होना चाहते हैं, तो आपके नंबर कम से कम 90 होना चाहिए या उससे अधिक होना चाहिए। तो ये आपके पास की बात हो गई, ठीक है। हालांकि उत्तर प्रदेश में तो वर्तमान में सरकारी नौकरी के कोई आसार नहीं लग रहे हैं, ना ही राजस्थान में, झारखंड में तो प्रक्रिया चल ही रही है। पर बात अगर आप किसी भी स्टेट के हैं तो आप बिहार में जो बीपीएससी का एग्ज़ाम कंडक्ट कराती है आप उसकी तैयारी कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए जो है 24 अगस्त को संभावित परीक्षा तिथि है कि 24 अगस्त को आप सभी का बिहार में जो है पेपर हो सकता है, चाहे वो प्राइमरी का हो, चाहे जूनियर का हो, चाहे टीजीटी या पीजीटी का हो, ठीक है मेरे मित्र। तो फाइनली यहाँ पर देखिए तीसरे चरण की जो शिक्षक भर्ती प्रक्रिया है वहाँ पे शुरू हो चुकी है। तो अगर आप इस बार CTET में 90 प्लस नंबर पाएंगे, चाहे अगर आप बीटीसी है तो आप प्राइमरी जूनियर दोनों दे सकते हैं, अगर आप बीएड के हैं तो आप केवल और केवल जूनियर दे सकते हैं। तो तैयारी अभी शुरू कर दीजिए और आपके अपने जो, अ, मार्क्स हैं, यानी वो तो, वो तो आपका ही है, लेकिन आपको अपने सब्जेक्ट पे अच्छी कमांड कर लेनी है तो भी आप वहाँ पे क्वालिफाई कर पाएंगे, ठीक है। और CTET पास करने वाले छात्र इस बार बीएड जो उनका जून में पूरा होगा, तो अगस्त की वैकेंसी है, तो आप आराम से जून जुलाई में पूरा करके अगस्त की भर्ती में आराम से बैठ सकते हैं। ये आपके लिए बहुत बहुत खुशखबरी की बात है। और एक बात ये भी, अगर आप छात्र बीएड कर चुके हैं, CTET पास आपको उत्तीर्ण होना है, तो आप प्राइवेट किसी भी स्कूल में पढ़ा सकते हैं, चाहे इलाहाबाद में जैसे जितने भी यहाँ पे अच्छे अच्छे कॉलेज हैं, इंग्लिश मीडियम वगैरह और भी अच्छे अच्छे कॉलेज हैं, तो आप CTET पास करने के बाद वहाँ पे पढ़ाने की एलिजिबल हो जाएंगे। आप जाइए प्राइवेट कॉलेज में इंटरव्यू दीजिए और आप आराम से पंद्रह बीस पच्चीस हज़ार रुपये कमा सकते हैं। तो ये आपके लिए था। और कुछ जो मैं भूल रहा हूँ तो अगर आप को लग रहा है तो आप कमेंट बॉक्स में डाल दीजिए, नेक्स्ट वीडियो में मैं आपसे एक्सप्लेन कर दूंगा। बट इस बार की सबसे बड़ी भर्ती बिहार की भर्ती है, और भी जो अपडेट होगी आपको तुरंत देता रहेंगे जैसे कोई खबर मिलती रहेगी। और ये तो एकदम कन्फर्म है, हालांकि बीजेपी की सरकार बनी है आज कल शाम को गठबंधन में फिर से, पर देखिए होता है क्या है, बट हमें तो उसके शेड्यूल से चलना है जो बीपीएससी ने कहा है कि हम शिक्षक भर्ती कराएंगे। बट जो होगा मेरे मित्र मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।